Hello my dear students, Vinayak Nursing Academy में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Yes, student query and solution के इस सेशन के अंदर आज हम लोगों ने तीन MCQs लिए हैं जो कि हमारे स्टूडेंट Deepannita के द्वारा पूछे गए हैं। तो तीनों क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। आप भी अपने क्वेश्चन जो है Vinayak Nursing Academy की ऐप के अंदर चैट बॉक्स में जाकर के डायरेक्ट बुक से इमेज खींच करके, या फिर आप टाइप करना चाहते हैं तो टाइप भी कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट जो है आप फोटो को अपलोड करके भी हमसे पूछ सकते हैं। अगर हमें लगेगा कि इस क्वेश्चन पे वीडियो बनाना चाहिए तो उस पे वीडियो बनाएंगे, अगर नहीं लगता है तो हम उसका आपको रिप्लाई करेंगे जरूर। ठीक है डियर, तो आज के जो तीन क्वेश्चन जो है Deepannita ने सेंड किए हैं वो कुछ इस प्रकार से, ये तीनों स्क्रीनशॉट इन्होंने सेंड किए हैं। तो तीनों क्वेश्चन को अपन वन बाय वन डिस्कस करेंगे डियर। तो Vinayak Nursing Academy से जुड़ जाइए, काफी कम कीमत के अंदर ओनली 1499 के अंदर, 1499 के अंदर एक साल तक आपको कंप्लीट सिलेबस यानी video lectures, pdf notes और टेस्ट सीरीज भी साथ में फ्री मिल रही है डियर। ठीक है, तो चलेगा, तीनों क्वेश्चन को वन बाय वन स्टडी करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो कि मैंने टाइप कर लिया है, जो कि, अ, फर्स्ट क्वेश्चन है इसके अंदर स्क्रीनशॉट वाला जो भेजा हुआ है। पहला है कि एक पेशेंट ओपीडी में आता है और उसको जो है कुछ impaired collagenous fibre, yes dear, present with impaired collagenous fibre and matrix. ठीक है, दूसरी बात करेंगे defective formation of intracellular cementing substances and lack of collagen, very important point. ठीक है dear, lack of collagen. Next, causes rupture of the capillaries and defective formation of new capillaries, capillaries का फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है, then hematoma in the muscles and bones causes severe pain and tenderness, which disease is presented above. तो इनमें से कौन सी डिजीज के सिम्टम्स है डियर? तो ऑप्शन है अपने पास में स्कर्वी, रिकेट्स, नाइट ब्लाइंडनेस। तो नाइट ब्लाइंडनेस तो डियर विजन से रिलेटेड है, तो सीधा सीधा ये तो आंसर ही गलत हो जाता है। ऑस्टियोमलेशिया, तीन ऑप्शन अपने पास में यहाँ पे आते हैं जो कि थोड़े थोड़े रिलेटेड डियर हो सकते हैं। तो इनमें से मोस्ट, अ, जो है करेक्ट आंसर क्या होगा डियर? तो हमें अच्छे से पता है डियर, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। ठीक है डियर, और स्कर्वी में क्या होता है डियर, विटामिन सी किस चीज के लिए जरूरी है डियर? कोलेजन के फॉर्मेशन के लिए जरूरी है। किसके फॉर्मेशन के लिए? कोलेजन के फॉर्मेशन के लिए जरूरी है। और कोलेजन डियर मसल्स में भी यूज होता है, यस और नो, मसल्स, ब्लड वेसल्स, ठीक है, और cementing substance, cementing of tissue. Cementing का मतलब होता है जैसे मकान बनाने में सीमेंट का काम आता है, उसी प्रकार के टिश्यू के फॉर्मेशन में यस कोलेजन का रोल यहाँ पे होता है। तो इन तीनों के अंदर किसका रोल है डियर? कोलेजन का। और कोलेजन के फॉर्मेशन के लिए कौन जरूरी है? विटामिन सी जरूरी है, जिसे एस्कोर्बिक एसिड भी कहा जाता है।
एस्कॉर्बिक एसिड भी कहा जाता है, जिसका आंवला जो होता है वो richest source of vitamin C होता है। जितने भी सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, खट्टे फल होते हैं, वो विटामिन सी के सोर्स होते हैं। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, जिसकी वजह से कोलेजन का फॉर्मेशन नहीं होगा, और कोलेजन का फॉर्मेशन नहीं होगा तो मसल्स, ब्लड वेसल्स और सीमेंटिंग सब्सटेंस का फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है। और इन्हीं से रिलेटेड देखो ये सारे सिम्टम्स थे, impaired collagenous fibre, lack of collagen, intracellular cementing, ठीक है। इसके अलावा रप्चर ऑफ कैपिलरीज, हाँ ब्लड वेसल्स के अंदर भी यस लिखा है ना ब्लड वेसल्स, तो rupture of capillaries and defective formation of new capillaries and haematoma in muscles, muscles के अंदर ब्लड क्लॉट होने लग जाएंगे। तो इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर क्या होगा डियर? स्कर्वी जो है इसका राइट आंसर होगा। यस, दूसरे क्वेश्चन की तरफ में बढ़ते हैं। ओके डियर, तो जो ये अभी, अभी अपन ने जो बातें डिस्कस करी है आप इसको पढ़ सकते हैं, जो कि विटामिन सी किस लिए जरूरी है और इसकी कमी से क्या हो सकता है, जो मैंने अभी अभी एक्सप्लेन कर दिया है। चलेगा, नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the normal duration of AV nodal delay? इस क्वेश्चन को अपन को समझने के लिए ईसीजी पढ़ना पड़ता है डियर, ठीक है। और ईसीजी को बहुत ही डिटेल और वास्ट तरीके से मैंने कार्डियोवेस्कुलर सिस्टम के अंदर पढ़ा रखा है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। अगर आप मेंबर नहीं है तो मेंबर बन सकते हैं, ठीक है डियर। तो उसमें मैंने आपको बताया था ईसीजी के अंदर जो वेव्स होती है डियर, लाइक पी वेव, फिर ये पीआर सेगमेंट, फिर क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स, फिर टी एस टी सेगमेंट और टी वेव बनती है, यस और नो। तो मैंने आपको बताया था पी वेव दर्शाती है एट्रियल डीपोलराइजेशन को, डीपोलराइजेशन को यानी कॉन्ट्रैक्शन को, कॉन्ट्रैक्शन को दर्शाती है, यस और नो। और क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है वो दर्शाता है डियर वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन को, पोलराइजेशन को, ठीक है डियर। वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन यानी वेंट्रिकल्स के कॉन्स्ट्रिक्शन को। तो देखिए ये हो गया एट्रिया, ये हो गया वेंट्रिकल, और बीच में होता है AV node, यहाँ होता है sa node. तो sa node जब इंपल्स जनरेट करता है तो पहले दोनों के दोनों एट्रिया कॉन्स्ट्रिक्ट होंगे, तो क्या बनती है, पी वेव यहाँ पे बन जाती है। लेकिन पी वेव के बाद में AV node डीपोलराइज होगा, पी वेव के बाद में वेंट्रिकल कॉन्स्ट्रिक्ट होंगे तो क्या बनेगा, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स बनेगा। लेकिन इसके बीच में एक सेगमेंट आया था, इसके बीच में क्या आइडिया है कि सेगमेंट आया जिसे अपन पी आर सेगमेंट भी बोल सकते हैं या फिर पी क्यू सेगमेंट के नाम से भी इसे जाना जाता है। This is the segment, interval मत बोलना इसको। और ये सेगमेंट दर्शाता है कि AV node, AV node कितनी देर में, कितनी देर में डिपोलराइज होता है। तो जितना टाइम AV node डिपोलराइज होने में लेगा उसी चीज को अपन बोलेंगे AV nodal delay. उसी चीज को अपन क्या कहेंगे डियर, AV nodal delay कहा जाएगा, AV node का डिले टाइम कहा जाएगा, जो कि कितना होता है डियर। देखो पी वेव का टाइम मैंने बताया था two to three small box, small box बताया था, यस और नो। इसका मतलब हो गया जीरो पॉइंट जीरो एट से जीरो पॉइंट जीरो एट से जीरो पॉइंट वन टू सेकेंड, यस और नो? मिली सेकेंड में इसको बदलना है तो 80 से 120 मिली सेकेंड होता है। चूंकि आंसर सेकेंड में मिली सेकेंड में भी आ सकते हैं, याद रखिएगा। मिली सेकेंड का मतलब हजार से गुना करना है, सिंपल सी बात है। तो इसको अगर हजार से गुना करोगे तो 80 आएगा, इसको हजार से गुना करोगे तो 120 आएगा, ठीक है। तो इसका मैंने पी वेव का टाइम बताया था, ये वाला। ऐसे ही पी आर सेगमेंट का भी टाइम बताया था, two to three small box, small box, दो से तीन छोटे डब्बे, और एक छोटे डब्बे का टाइम होता है 0.04 सेकंड। तो दो का कितना हो जाएगा डियर, 0.08 से तीन का कितना हो जाएगा, 0.12 second. Same as P wave, P wave का जितना टाइम होगा उतना ही टाइम पीआर सेगमेंट का होगा डियर, यानी AV nodal delay का होगा, जिसका हो गया अपन बात करें मिली सेकेंड में तो 80 से 120 मिली सेकेंड। तो इसमें मोस्ट करेक्ट आंसर कौन सा होगा जो इस रेंज में आता है डियर? तो मोस्ट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, 0.10 सेकेंड। थोड़ा सा और बता देता हूं, यहाँ पे जो क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स है, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स पूरा कंप्लीट होने में, क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स पूरा कंप्लीट होने में याद रखिएगा डियर, दो से ढाई, दो से ढाई box, small box, small box का टाइम लेता है। इसका मतलब दो डब्बों में हो गया, एक डब्बे में 0.04 सेकेंड, तो दो में हो गया 0.08 सेकेंड से ढाई का कितना हो जाएगा डियर, 0.10 सेकेंड। यानी मैं बोलूं 80 से 100 मिली सेकेंड। मिली सेकेंड में भी ऑप्शन आते हैं डियर, इसलिए मिली सेकेंड का मतलब बस इतना सा है, सेकंड वाली वैल्यू को 1000 से गुणा कर दो। और बाकी ईसीजी को अगर आपको बहुत ही डिटेल तरीके से, बहुत ही सुलझे हुए तरीके से पढ़ना है तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के अंदर मैंने आपको पढ़ा रखा है। टोटल 5 लेक्चर में ईसीजी है, तो लगभग 6 घंटे की क्लासेज है ईसीजी की, 6 से 7 घंटे की क्लासेज है। बट अगर आपने ये 6 से 7 घंटे इन्वेस्ट किया तो, अ, गारंटी देता हूं कि आप उसको कभी भी नहीं भूलेंगे। बहुत अच्छे तरीके से मैंने वहां पे समझा रखा है, ठीक है। तो आशा करता हूं इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास में आ गया है। थर्ड क्वेश्चन जो इन्होंने पूछा है वो है कि थाइमेक्टोमी, थाइमेक्टोमी का मतलब होता है dear removal of, removal of thymus gland, thymus gland, ठीक है। तो इसलिए पहला ऑप्शन तो हो गया अपने पास गलत, लेकिन आपने ये कर दिया आंसर तो आपका आंसर हो जाएगा डियर गलत। क्यों हो जाएगा? क्योंकि क्वेश्चन आपने पूरा पढ़ा नहीं, केवल थाइमेक्टोमी पढ़ा और removal of the thymus gland कर दिया, इसको आपने टिक किया, ये आंसर हो गया आपका गलत। क्यों गलत हो गया उसको समझाता हूं, आगे पढ़ेंगे। थाइमेक्टोमी यानी रिमूवल ऑफ थाइमस ग्लैंड एक ट्रीटमेंट ऑप्शन है some patient with myasthenia gravis. Myasthenia gravis एक डिजीज है डियर जो कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की डिजीज है। किसकी है डियर? न्यूरोमस्कुलर, एनएमजे, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे। यस डियर, एसिटाइल कोलिन के जो रिसेप्टर है, एसिटाइल कोलिन के जो रिसेप्टर है उनके अगेंस्ट क्या बन जाती है डियर? उनके अगेंस्ट क्या बन जाती है? ऑटो एंटीबॉडी बन जाती है, ऑटो एंटीबॉडी बन जाती है। मोस्ट केसेस में देखा जाता है कि थाइमस ग्लैंड ऐसा करती है। थाइमस ग्लैंड क्या करती है? यस डियर, थाइमस ग्लैंड क्या करती है? ऑटो एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। और थाइमस ग्लैंड क्या करेगी डियर? ऑटो एंटीबॉडी बना रही है, इसको अपन कहेंगे ऑटो इम्यूनिटी, ऑटो इम्यूनिटी से कहा जाएगा। तो इस केसेस में क्या किया जाता है कि क्या करते हैं, थाइमस ग्लैंड को रिमूव कर देते हैं मायस्थेनिया ग्रेविस के केस में। और मायस्थेनिया ग्रेविस डिजीज आपको याद होगा, थोड़ा सा बता देता हूं फटाफट से। मायस्थेनिया ग्रेविस एनएमजे का डिसऑर्डर है जिसमें एसीएच के रिसेप्टर के अगेंस्ट ऑटो एंटीबॉडी बन जाती है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। यस डियर, इसके अंदर अपन ने साइन सिम्टम्स पढ़े थे, तो फर्स्ट साइन इसका होता है drooping of the eyelid, ptosis, जिसे पटोसिस भी बोल सकते हो आप, P T O S I S. Second common sign होता है डियर इसका diplopia, double vision, double double दिखाई देना, ठीक है डियर। थर्ड इसका सबसे इंपॉर्टेंट साइन होता है descending weakness, descending weakness, descending muscle weakness, but ये कैसी होगी डियर? फ्लैसिड टाइप की, फ्लैसिड टाइप की होगी, शिथिल टाइप की होगी। स्पास्टिक टाइप की डिसेंडिंग मसल वीकनेस देखने को मिलती है मल्टीपल स्क्लेरोसिस में, याद आ गया होगा। मल्टीपल स्क्लेरोसिस के अंदर क्या देखने को मिलती है डियर? स्पास्टिक टाइप की, यहां फ्लैसिड देखने को मिल रही है, जबकि मल्टीपल स्क्लेरोसिस में कैसी देखने को मिलेगी? स्पास्टिक टाइप की देखने को मिलेगी। असेंडिंग वीकनेस किसमें देखने को मिलती है? जीबीएस में देखने को मिलती है। तो ये सब चीजें अपन ने कंपैरेटिव तरीके से पढ़ा रखी है, यस और नो डियर। तो वो आप अच्छे से पढ़े हुए हैं। तो यहाँ पे फ्लैसिड टाइप की वीकनेस देखने को मिलेगी मायस्थेनिया ग्रेविस में। इसको डायग्नोस करने के लिए अपन एंड्रोफोनियम यानी टेंसिलोन टेस्ट करते हैं, ये भी आपको याद आ गया होगा। इसकी ड्रग ऑफ चॉइस पूछी जाती है एग्जाम में, तो that is neostigmine which is choline esterase inhibitor. क्या होती है बच्चों? कोलिन एस्ट्रेज इनहिबिटर होती है नियोस्टिग्माइन। ऑप्शन में ना हो तो पायरिडोस्टिग्माइन मिलेगी, वो भी ना हो तो रिवास्टिग्माइन, स्टिग्माइन नाम से मिलेगी। These all are choline esterase inhibitor, ठीक है। तो अब अपना क्वेश्चन है why the procedure is conducted, ये जो किया गया है रिमूवल ऑफ थाइमस ग्लैंड, ये क्यों किया गया है ये पूछा है, जबकि ये कह रहा है ये तो मतलब बता रहा है इसका, समझ में आया बात, इसलिए ये ऑप्शन गलत है। ये क्यों किया गया? ये इसलिए किया गया कि ऑटो इम्यून एंटीजन का प्रोडक्शन जो कि ऑटो एंटीबॉडी होती है वो डिक्रीज किया जा सके। आई बात समझ में? यस। तो मायस्थेनिया ग्रेविस में थाइमेक्टोमी करने का, थाइम, थाइमेक्टोमी करने का क्या कारण है? To decrease the auto immune antigen production, to suppress the acetylcholinesterase like activity, it is the treatment goal. ये किसका गोल है dear? Goal of treatment, goal of treatment है।
गोल ऑफ ट्रीटमेंट क्या है डियर? एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेज की एक्टिविटी को कम करना। और बाकी पूरी डिटेल से इस डिजीज को मैंने एक्सप्लेन कर रखा है अपने न्यूरोलॉजी के चैप्टर के अंदर, वहां जाकर के आप इसको बहुत ही डिटेल से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है थर्ड क्वेश्चन हो गया Deepannita के द्वारा पूछा हुआ, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, सॉरी ए नहीं, यहाँ पे आंसर क्या होगा डियर, यहाँ पे आंसर होगा सी। आंसर क्या हो जाएगा डियर, सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। यस और नो? तो Vinayak Nursing Academy की ऐप को आज ही डाउनलोड कीजिए, काफी कम कीमत में ओनली 1499 के अंदर आपको video lecture, yes, notes, pdf notes आपको मिलेंगे वहां पे, और टेस्ट सीरीज भी साथ में फ्री मिलेगी। तो स्टार्ट लर्निंग आज से शुरू कर दीजिए, जस्ट ओनली 1499। All the best.